नमस्कार, उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अभी दो साल का समय बाकी है, लेकिन योगी आदित्यनाथ सरकार अपनी चुनावी तैयारियों में जुट गई है। योगी आदित्य योगी आदित्यनाथ सरकार ने तीन साल का कार्यकाल पूरा कर लिया है और इस तीन साल के कार्यकाल को लेकर सोशल मीडिया पर अगर आप देखेंगे तो तमाम उनके समर्थक और विरोधी आमने सामने हैं। हाल में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शनों में जिस तरीके से कई जगहों पर पुलिस के लाठीचार्ज करने की खबरें आई हैं और बड़ी संख्या में लोग इस कानून के खिलाफ सड़कों पर उतरे हैं और उस, उसके बाद योगी आदित्यनाथ सरकार ने वसूली वाले होर्डिंग्स उत्तर प्रदेश में लगाए और उसके बाद एक क्लेम ट्रिब्यूनल बनाया, रिकवरी अध्यादेश सरकार लेकर आई। इस सबको लेकर भी उत्तर प्रदेश में अभी राजनीतिक तापमान जो है वो बहुत ज्यादा गर्म है। लेकिन आने वाले दो साल के लिए योगी आदित्यनाथ सरकार को ऐसा लगता है कि उसे मतदाताओं को खुद से जोड़ने के लिए ये दिखाना जरूर होगा, समाज के तमाम वर्गों को खुद से जोड़ना होगा और इसके लिए बीजेपी सरकार और संगठन के तौर पर तैयारी में जुट चुकी है। हमने देखा कि हरियाणा के बाद अगर हम महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव परिणाम को देखते हैं तो वहां पर इन तीनों ही राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के लोकसभा चुनाव के जो उसको प्रचंड जीत थी, उसके बाद उसने जिस जीत की उम्मीद इन तीन राज्यों में की थी वो उसे मयस्सर नहीं हुई। महाराष्ट्र में वो अकेले दम पर सरकार बनाने का ख्वाब रखती थी, लेकिन वो पूरा नहीं हुआ और वहां विरोधी दलों ने, विपक्षी दलों ने उसकी सहयोगी शिवसेना के साथ मिलकर सरकार बना ली। इसके अलावा झारखंड में उसे सत्ता से हाथ धोना पड़ा और दिल्ली में उसने चुनाव जीतने के लिए पूरा जोर लगाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर गृह मंत्री अमित शाह और पूरी पार्टी ने पूरा जोर लगाया कि दिल्ली को फतेह कर सके, दिल्ली में जीत हासिल कर सके, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। और दिल्ली हारने के बाद से ही जब नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ बड़ी संख्या में देश भर में प्रदर्शन हुए तो भारतीय जनता पार्टी अलर्ट हो गई है, सतर्क हो गई है और उसकी जो पूरी नजर है वो 2022 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव पर है। और उससे पहले बिहार में भी चुनाव होना है, लेकिन बिहार में वो सहयोगी दल की भूमिका में है क्योंकि वहां जनता दल यूनाइटेड बड़ी पार्टी है। और उसके बाद बंगाल का चुनाव है, बंगाल में भी बीजेपी लगातार अपना आधार बढ़ाने की कोशिश कर रही है, लेकिन वहां की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से उसको कड़ी चुनौती मिल रही है। 2022 का जो यूपी का विधानसभा चुनाव होगा उसके लिए भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने तैयारियां जोर शोर से की हैं और बताया जाता है कि अगले दो से तीन साल बीजेपी और आरएसएस के कार्यकर्ता घर घर जाकर राम मंदिर निर्माण की मुहिम में जुटेंगे। लेकिन इस सब के बीच अगर बीजेपी का बीजेपी सरकार और संगठन के स्तर पर खुद को चुनाव के लिए तैयार कर रही है तो उस दूसरी तरफ चुनौतियां जो है उसकी उस पर बात करना जरूरी है और चुनौतियां कम नहीं हैं। हमने 2019 के लोकसभा चुनाव में देखा कि बहुजन समाज पार्टी यानी बीएसपी सुप्रीमो और बीएसपी की जो सुप्रीमो मायावती, उन्होंने एक बार फिर अपने जनाधार को वापस पाने की में वो सफल होती दिखी। 2014 का लोकसभा चुनाव जिस तरह उनके लिए खराब रहा था, 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने 10 सीटें जीती और हालांकि बाद में उन्होंने समाजवादी पार्टी के साथ और राष्ट्रीय लोकदल के साथ जो उनका गठबंधन था वो तोड़ दिया, लेकिन कुछ हद तक अपनी सियासी जमीन को पाने में वो सफल दिखी हैं। उत्तर प्रदेश में भीम आर्मी यानी कि चंद्रशेखर आजाद रावण का जो संगठन था, उन्होंने भी अपने एक नए राजनीतिक दल आजाद समाज पार्टी का गठन किया है, इसका ऐलान किया है और बहुजन समाज की वो बात करते हैं और उन्होंने दलितों, पिछड़ों और अकलियतों यानी अल्पसंख्यकों के बीच में काम करने को लेकर बात कही है और उन्होंने कहा है कि वो इस देश में बहुजन का बहुजनों का राज लाना चाहते हैं। तो इस सब के बीच में क्या बीजेपी सतर्क नहीं है? बीजेपी सतर्क है और उसने उत्तर प्रदेश के अंदर पिछड़े वैश्य सम्मेलन कराने शुरू कर दिए हैं। कुछ दिन पहले ही ऐसा सम्मेलन उत्तर प्रदेश में हुआ है और इस सम्मेलन में पिछड़ा वैश्य समाज को आगे लाकर भारतीय जनता पार्टी ने यह संदेश देने की कोशिश की है कि वो पिछड़ों और वैश्यों में अपनी जो उसकी पकड़ है उस पकड़ को और मजबूत करेगी, अपना आधार और मजबूत करेगी। इस सम्मेलन में वैश्यों के प्रमुख चेहरे के तौर पर केंद्र केंद्र सरकार में मंत्री पीयूष गोयल रहे और पिछड़ों के बड़े चेहरे के तौर पर केशव प्रसाद मौर्य को वहां पर लाया गया। केशव प्रसाद मौर्य वहां पर आए और इन दोनों ही नेताओं ने इस तरह का मैसेज दिया कि उत्तर प्रदेश के अंदर पिछड़ा और वैश्य समाज भारतीय जनता पार्टी के साथ है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में सियासी गोलबंदी करने की कोशिश की और इस वर्ग के लोगों को इस बात का भरोसा दिलाया कि मोदी सरकार के नेतृत्व में उनका हित सुरक्षित है। लेकिन जो 2022 का इलेक्शन है उसको देखते हुए और जिस तरह हमने दिल्ली का जो विधानसभा चुनाव का परिणाम देखा उसको देखते हुए भारतीय जनता पार्टी अलर्ट सिर्फ इसलिए है क्योंकि दिल्ली के अंदर मुस्लिम मतदाताओं के तबके ने, बहुत बड़े तबके ने आम आदमी पार्टी का साथ दिया, क्योंकि उन्हें विकल्प, भारतीय जनता पार्टी का सियासी विकल्प आम आदमी पार्टी में दिखा और उन्होंने आम आदमी पार्टी को चुनने का काम किया। इसके बाद बीजेपी सतर्क है क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ सबसे ज्यादा प्रदर्शन हुए हैं, 20 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है और ये बीजेपी इस बात को जानती है कि अकलियतों का जो अल्पसंख्यकों में मुस्लिम समाज की जो हिस्सेदारी है बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी है और इस आबादी का बहुत बड़ा हिस्सा उसे उसके पक्ष में खड़ा नहीं दिखेगा। तो ऐसे में बीजेपी पिछड़ों और वैश्यों के बीच में आधार मजबूत करने की कोशिश कर रही है और जो ये पिछड़ा वैश्य महासम्मेलन कराया गया, बताया जाता है कि केंद्रीय गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्ष अमित शाह के निर्देश पर ही इस सम्मेलन को कराया गया और इसी तरह के अन्य सम्मेलन भी बीजेपी की ओर से अन्य समाजों में क-, क-, में कराए जाएंगे। बीजेपी की जो पूरी कोशिश है वो, अ, उत्तर प्रदेश के अंदर, अ, पिछड़ों में जो गैर यादव जातियां हैं उनको जोड़ने पर है। यादवों को भी भारतीय जनता पार्टी जोड़ रही है, लेकिन यादवों का एक बहुत बड़ा हिस्सा अखिलेश यादव के साथ हमेशा मजबूती के साथ खड़ा दिखाई दिया है। तो बीजेपी की कोशिश यह है कि जो गैर यादव जातियां हैं उनको अपने साथ लाया जाए। इसमें जाट, गुजर, कुर्मी, निषाद, केवट, इन तमाम जातियों के लोगों को बीजेपी जोड़ने की अपने से कोशिश कर रही है। और इसी तरह दलितों में भी जो गैर जाटव जातियां हैं उनकी तरफ भारतीय जनता पार्टी का रुझान है और भारतीय जनता पार्टी वहां काम कर रही है। तो ये पिछड़ा वैश्य महासम्मेलन जो हुआ उसमें इस बात का, अ, एहसास दिलाया गया और इस बात के लिए पिछड़े वैश्य समाज को बीजेपी की ओर से धन्यवाद दिया गया कि इस समाज ने उनके पक्ष में, बीजेपी के पक्ष में विधानसभा चुनाव 2017 में और लोकसभा चुनाव 2014 हो या 2019, बीजेपी के पक्ष में वोट दिया है। और, अ, बीएसपी और एसपी को क्या का जो परंपरागत आधार उत्तर प्रदेश में रहा है कि बीएसपी का दलित, अ, जो वोट बैंक है हमेशा बीएसपी के साथ खड़ा हुआ दिखा है और जो, अ, पिछड़ा वोट बैंक है वो अखिलेश यादव के साथ खड़ा हुआ दिखाई दिया है। तो ऐसे में इन दोनों दलों के आधार को कम करने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी की है। और क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को इस बात का भली भांति एहसास है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में उसे जो उत्तर प्रदेश के अंदर 17 से 18 फीसदी मुस्लिम मतदाता हैं उनका भी साथ नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति में बीजेपी अपनी तैयारी पूरी जोर शोर से कर रही है और माना जा रहा है कि आने वाले कुछ समय में वो इस तरह के और सम्मेलन कराएगी। जैसा मैंने कहा कि पिछड़ों में गैर यादव जातियों को जोड़ने की सियासी गोलबंदी में जुटी हुई है। इसी तरह, अ, दलितों में वो गैर जाटव जातियों को, खटीक और तमाम अन्य जातियों को जोड़ने की कवायद में जुटी हुई है। और उसकी कोशिश ये है कि वो उत्तर प्रदेश में बसपा और सपा और साथ ही अगर भीम आर्मी किस, किसी राजनीतिक विकल्प बनने की कोशिश करती है या दिखाई देती है कोई राजनीतिक विकल्प बनते हुए, तो इस, अ, इनके आधार को, इनके प्रभाव को कम कर सके। और स्वतंत्र देव सिंह जो उत्तर प्रदेश सरकार में पहले मंत्री थे और अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका जो चयन उत्तर प्रदेश में बीजेपी अध्यक्ष की कुर्सी पर किया गया है वो चयन इसी बात को ध्यान में रखते हुए किया गया है कि पिछड़ों के बीच में यादवों के अलावा जो एक बड़ा समुदाय है कुर्मी मतदाताओं का, बताया जाता है कि पिछड़ों में, अ, कुर्मी मतदाताओं की संख्या 8 से 10 फीसदी है और कुर्मी मतदाताओं को अपने साथ लाने के लिए, पिछड़ों को अपने साथ लाने के लिए, क्योंकि के-, केशव प्रसाद मौर्य पार्टी के पास है, स्वामी प्रसाद मौर्य बीजेपी के पास है और भी तमाम पिछ-, पिछड़े नेता पार्टी के पास है, और पिछड़ों में अपने आधार को मजबूत करने के लिए ही के, अ, स्वतंत्र देव सिंह को भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अपना अध्यक्ष बनाया। और पार्टी की कोशिश यह है कि कुर्मी समाज का एक जो बहुत बड़ा तबका है जो अपना दल के साथ जुड़ा हुआ है या जो, अ, समाजवादी पार्टी में जुड़ा हुआ है, जो बहुजन समाज पार्टी में जुड़ा हुआ है, वो बीजेपी के साथ जुड़े। मैं जैसा मैंने कहा कि बीजेपी जो पिछड़ी जातियाँ हैं उसमें जैसे जाटों के नेता के तौर पर संजीव बालियान को आगे बढ़ा रही है, राजभर बिरादरी में अनिल राजभर को आगे बढ़ा रही है और दलितों में वो खटीक समुदाय के नेता विद्यासागर सोनकर को आगे बढ़ा रही है। इसी तरह गुर्जर समाज में उसने कई नेताओं को आगे बढ़ाने का काम किया है और वैश्य समाज में भी वो कई नेताओं को अहम जिम्मेदारी देना चाहती है। और जो बाकी दलों में पिछड़े वैश्य समाज के नेता हैं, दलित समाज के नेता हैं, उनके, उनको प्रभावहीन करना चाहती है, उनको, उनके असर को कम करना चाहती है और अपने नेताओं का आधार मजबूत करना चाहती है। और जब स्वतंत्र देव सिंह का चयन इस बार हुआ तो उसका साफ मैसेज यही गया था। लेकिन जैसा हमने देखा कि लोकसभा चुनाव से पहले ओम प्रकाश राजभर ने पार्टी से बगावत कर दी थी और माना गया था कि उनका जो मोहभंग हुआ है उससे पार्टी को कहीं ना कहीं नुकसान होगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी 2019 के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में महागठबंधन बनने के बाद भी 60 से ज़्यादा सीटें लाने में सफल रही थी और उसके बाद पार्टी ने अपनी चुनावी तैयारियों को मजबूत किया। और जिस तरह केंद्र सरकार ने पिछले कुछ समय में लगातार ताबड़तोड़ फैसले लिए हैं, उससे माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का आत्मविश्वास बढ़ा है। लेकिन नागरिकता संशोधन कानून, एनआरसी और एनपीआर के खिलाफ जिस तरह देश भर में जोरदार प्रदर्शन हुए हैं, उससे कहीं ना कहीं पार्टी बैकफुट पर आने के लिए मजबूर हुई है, मोदी सरकार बैकफुट पर आने के लिए मजबूर हुई है। और उत्तर प्रदेश एक ऐसा गढ़ है जहां से अगर पार्टी 2022 में अगर अपनी सियासी तैयारियों को, अपनी किलेबंदी को मजबूत करती है, अपनी सियासी फील्डिंग को बेहतर सजाती है और अगर चुनाव जीतने में सफल रहती है तो 2024 की राह उसके लिए आसान हो सकती है। और इसीलिए बीजेपी इस तरह के पिछड़ा वैश्य महासम्मेलन करा रही है और भी इसने तमाम नेताओं को आगे बढ़ाने का काम किया है। जैसे केवट बिरादरी से आने वाले प्रवीण निषाद को उसने 2019 के लोकसभा चुनाव में टिकट दिया और उनके, उनको अपने साथ बनाए रखा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का यह मानना है कि सवर्ण समाज उत्तर प्रदेश के अंदर और देश भर में उसके साथ रहेगा, उसे इस बात का भरोसा है। और उसने सवर्णों को 10% आर्थिक रूप से जो गरीब सवर्ण है उन्हें 10% का आरक्षण का दांव खेला था और माना गया था कि देश भर में उसके दांव का उसको फायदा हुआ था। और उत्तर प्रदेश में जो 2017 का विधानसभा चुनाव था, उस समय जब केशव प्रसाद मौर्य भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे उत्तर प्रदेश में, तो पिछड़ों का एक बहुत बड़ा तबका, पिछड़ों का बहुत बड़ा हिस्सा भारतीय जनता पार्टी की ओर गया था और अखिलेश यादव और मायावती को इसका सीधे सीधे नुकसान हुआ था।
2022 में उत्तर प्रदेश के विधान अगले विधानसभा चुनाव तक, जैसा मैंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस राम मंदिर निर्माण की मुहिम शुरू करेंगे और उसके लिए काम बीजेपी और आरएसएस में बहुत तेजी से चल रहा है। तो ये जो मुहिम वो शुरू करेंगे, इसके तहत घर घर जाकर हर घर को राम मंदिर निर्माण से जोड़ने की बात है। और ऐसे में विपक्ष के लिए भी चुनौतियां बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन विपक्ष जिस तरीके से ओम प्रकाश राजभर ने नया संगठन बनाया है, भागीदारी संकल्प मोर्चा, और इसमें वो बाबू सिंह कुशवाहा जो उत्तर प्रदेश सरकार में पूर्व मंत्री थे उनके साथ, भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर के साथ और भी तमाम छोटे मोटे दलों को जोड़कर एक सियासी विकल्प बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और उत्तर प्रदेश के अंदर कांग्रेस, जिस तरीके से कांग्रेस की स्थिति खराब है, और ऐसे में अगर वो कोई सियासी विकल्प बना पाते हैं तो देखना यह होगा कि क्या वो योगी आदित्यनाथ सरकार को चुनौती दे पाने में सफल होंगे या योगी आदित्यनाथ सरकार अपना जो राम मंदिर निर्माण को लेकर जो वो ट्रंप कार्ड उसका खेलने माना जा रहा है कि 2022 में यही उसका ट्रंप कार्ड होगा, तो क्या वो इस ट्रंप कार्ड के दम पर फिर से 2022 का चुनाव जीत पाएगी या भारतीय जनता पार्टी तमाम समाजों के बीच में अपनी अपने आधार को मजबूत बनाते हुए अपनी जीत का रास्ता तैयार करेगी। ऐसे ही तमाम मुद्दों पर हमारी नज़र बनी रहेगी। जाने से पहले एक अपील आपसे जरूर करना चाहता हूं कि Satya Hindi के फेसबुक पेज को लाइक करें, ट्विटर पर हमें फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।